हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading। तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि अप्रैल 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Capricorn और आपके लिए देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ तीनों ही कार्ड्स बहुत एक प्यार मोहब्बत अपने partner के लिए महसूस करने की बात करते हैं। टुगेदर फॉरएवर का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आप हमेशा के लिए अपने partner का साथ चाह रहे हैं। आप मैरिज, एंगेजमेंट या फिर लॉन्ग टर्म अगेन मैं कहूँगी अपने partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। विशेस का कार्ड कहता है कि आपके partner आपके लिए वो विश हो सकते हैं, वो डिज़ायर हो सकते हैं जिनको आप हर हाल में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं। और देखिए एरो हार्ट का भी कार्ड कहीं यही कहता है कि बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन, बहुत ज़बरदस्त एक कनेक्ट आप अपने partner के लिए महसूस करते हैं। और देखिए कहीं सरफेस लेवल के लिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों को लेकर या फिर अदरवाइज़ भी कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज़ हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज सबके लिए डिफर कर सकती हैं। कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नली सिचुएशंस या फिर सर्कमस्टांसेस इतने सपोर्टिव नहीं हैं। एक्सटर्नली अगेन मैं कहूँगी सिचुएशंस की तरफ से जो भी लोग आपके साथ हैं और आपके लव्ड वंस हैं उनकी तरफ से कुछ चैलेंजेस हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इतना सपोर्ट आपको मिलता हुआ नहीं दिख रहा है इस लव लाइफ, इस रिलेशनशिप के लिए। कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि आप खुद ही किसी चीज़ को लेकर मन ही मन बहुत एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज में है, जहाँ पे एक उलझन, एक दुविधा आपके मन में रह रही है। और देखिए मिड अप्रैल के लिए यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि एक कॉन्फिडेंस अगेन अपने ऊपर, इस रिलेशनशिप के ऊपर या फिर अपने partner के ऊपर आपको आता हुआ दिख रहा है और इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं।
लेकिन साथ ही साथ या तो आप बहुत लॉजिकल हो रहे हैं, बहुत माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर कोई you know figure आपकी लाइफ में है, या फिर कोई इंसान आपकी लाइफ में है। और देखिए ये कोई भी हो सकता है, लेकिन फीमेल फिगर मुझे ज़्यादा दिख रही हैं जो आपको एक लॉजिकल पर्सपेक्टिव देते हुए दिख रही हैं, यानी कि चीज़ों को लॉजिकली डील करने के लिए कह रही हैं। तो देखिए फिर से आपकी एनर्जीज देखें Capricorns, तो मन ही मन बहुत एक प्यार मोहब्बत महसूस करने के बावजूद भी आप सरफेस लेवल पे बहुत इमोशनल नहीं हो रहे हैं। अगेन देखिए स्टार्टिंग में एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज रह सकती हैं, हालांकि एक कॉन्फिडेंस आपको आ रहा है, लेकिन फिर भी आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप माइंड से चल रहे हैं, एक डिटैच तरीके से अगेन मैं कहूँगी हर चीज़ को फेस कर रहे हैं या फिर डील कर रहे हैं। और अब देखते हैं Capricorns के आपके partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सिक्स ऑफ कप्स, और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड पास्ट की बात करता है। और देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है, अगेन ये जनरल रीडिंग है। कुछ Capricorns के partner के लिए हो सकता है कि जो भी पल Capricorns आपके partner ने आपके साथ पीछे बिताए वो उनके बारे में बहुत सोच रहे हैं, उन पे फोकस कर रहे हैं, उनको पुराने दिनों की बहुत याद आ रही है। कुछ Capricorns के partner के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई इंसान, पास्ट का कोई रिलेशनशिप, पास्ट के किसी इवेंट पे वो बहुत फोकस कर रहे हैं, उसको बहुत याद कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट की कोई चीज़ करंट you know उनकी लाइफ में आ रही है। और नीचे देखिए टाइम का कार्ड कहता है टाइम किसी भी तरीके से एक बड़ा फैक्टर रह सकता है। और देखिए ये भी थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ Capricorns के partner के लिए हो सकता है कि टाइम को बहुत इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि टाइम की बिल्कुल भी वैल्यू नहीं कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि चीज़ों को स्पीड अप करना चाह रहे हैं, तेज़ी से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत स्लो चल रहे हैं। और देखिए अगेन मैं कहूँगी सबके लिए डिफरेंट टाइम से रिलेटेड एक you know issue या फिर मसला रह सकता है। और देखिए कहीं मिड अप्रैल के लिए यहाँ पे टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपके partner किसी चीज़ को लेकर एक घुटन, एक सफोकेशन महसूस कर रहे हैं, कहीं you know कुछ फील कर रहे हैं लेकिन खुल के आपको नहीं कह रहे हैं, खुल के एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, कहीं किसी चीज़ को वेंट आउट करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर रहे हैं। और इसीलिए भी या अदरवाइज़ भी एक टर्मोइल, एक उलझन, एक बहुत डिस्कम्फर्ट उनके मन में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे पावर का कार्ड भी कहता है कि अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके ही आगे बढ़ रहे हैं। फिर से देखिए एक सेल्फ कंट्रोल, एक सेल्फ डिसिप्लिन उनकी तरफ से दिख रहा है।
और देखिए जो भी मिड अप्रैल तक हो, कहीं एंड एंड अप्रैल के लिए विंग्स ऑफ लव का कार्ड कहता है कि कुछ चेंजेस आपके partner लाना चाह रहे हैं। देखिए इस कार्ड में भी लिखा हुआ है love is transforming you either by flying in और फ्लाइंग आउट। तो देखिए उनको ऐसा लग सकता है कि फाइनली उनको एक डिसीजन लेना है कि इन्हें कि उन्हें इस रिलेशनशिप में रहना चाहिए या फिर इस रिलेशनशिप से मूव आउट कर जाना चाहिए। और देखिए अगेन ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ Capricorns के partner के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप में रहना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप से बाहर निकलना चाहते हैं। और देखिए जो भी चेंजेस वो लाना चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड काफ़ी एक्शन इनिशिएटिव्स आपके partner लेते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ चैलेंजेस, कुछ प्रॉब्लम्स भी उनको फेस करनी पड़ रही हैं, लेकिन वो किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हैं, किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं। बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली हर चीज़ को डील करते हुए, हर चीज़ का अपफ्रंट होकर सामना करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और अब देखते हैं Capricorns की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अप्रैल मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं लस्ट एंड स्ट्रेंथ रिवर्स। और देखिए लस्ट का कार्ड बहुत ही clearly physical attraction, physical intimacy, physical connect की बात करता है, जो आप दोनों के बीच में या तो हो रहा है या फिर आप दोनों चाह रहे हैं या फिर आप दोनों महसूस कर रहे हैं। और उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी कुछ चैलेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं, कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। नहीं तो हो सकता है कि पीछे बहुत सब्र, बहुत पेशेंस के साथ अगर आप दोनों चीज़ों को डील कर रहे थे तो कहीं देखिए अपनी पेशेंस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक खोते हुए दिख रहे हैं। एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन अगेन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे self love and five of cups के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं मिड अप्रैल में या फिर अप्रैल मंथ में जो भी चीज़ें आप लोगों के हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उनको इग्नोर करके, उनसे अपना अटेंशन हटा के जो चीज़ें इस रिलेशनशिप में अच्छी चल रही हैं उन्हीं पे ही फोकस करके कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ देखिए सेल्फ लव का कार्ड कहता है कि अपने आप को भी प्रायोरिटाइज कर रहे हैं। हो सकता है Capricorns आप दोनों या फिर आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा हो कि पीछे आप लोगों ने अपने आप को कहीं उतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी, अपने आप को बहुत ज़्यादा बैक सीट पे रखा, जिसकी वजह से इश्यूज़ हुए, जिसकी वजह से मसले हुए और कहीं यही मिस्टेक अगेन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं रिपीट करना चाह रहे हैं। फिर से देखिए एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड लाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन खुद को भी प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, खुद को भी इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पे love of money and ace of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं कि एक रियलिस्टिक, एक कॉन्क्रीट बिगनिंग आप लोग करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं मनी या फिर प्रोफेशनल लाइफ या करियर एक इशू, एक मसला रह रहा है, या फिर बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आप लोग चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ चैलेंजेस हैं और कहीं अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने करियर को या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को, मनी पैसे को आप लोग ज़्यादा अहमियत, ज़्यादा इम्पोर्टेंस देना चाह रहे हैं या फिर दे रहे हैं, या फिर सर्कमस्टेंसेस ऐसे हैं जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच रखनी पड़ रही है, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल या फिर मनी पैसे पे अटेंशन देना पड़ रहा है। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।